नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम और जिस तरीके से आज राजस्थान से खबर आ रही है जयपुर हाई कोर्ट से। जयपुर हाई कोर्ट में आज अशोक Gehlot और उनके जो स्पीकर हैं CP Joshi, उनको तगड़ा झटका लगा है। दरअसल मदन लाल दिलावर की जो एक याचिका थी जिसमें बीएसपी के छह विधायकों के विलय को चुनौती दी गई थी और उसको लेकर उन्होंने पहले भी याचिका दायर की थी, लेकिन जब कोर्ट में याचिका लंबित थी तभी स्पीकर ने एक बड़ा फैसला लेकर उस पूरे मामले को निपटा दिया था, जिसकी वजह से कोर्ट ने मदन दिलावर की जो याचिका थी उसको खारिज कर दिया था। उसके बाद वो दूसरी बार फिर से याचिका लेकर आए और उन्होंने स्पीकर के फैसले को चुनौती दी, जिसके बाद आज हाई कोर्ट ने स्पीकर को नोटिस जारी कर दिया है। साथ ही साथ उन छह विधायकों को भी दोबारा से ये कहा गया है कि कल तक उनका जो नोटिस है तामील कराया जाए और उनका जवाब भी कल तक अदालत में आ जाना चाहिए। साथ ही साथ CP Joshi का जवाब भी कल तक मांगा गया है। ये जो छह विधायक हैं, लखन सिंह जो करौली से हैं, राजेंद्र सिंह गुड़ा उदयपुर बाटी से, दीपचंद खेड़िया किशनगढ़ बास से और उसके अलावा जोगेंद्र सिंह अवाना नदबई से, संदीप कुमार तिजारा से, बाजिब अली नगर भरतपुर से हैं। इन छह विधायकों ने अशोक Gehlot के किसी जादू में फंसकर Congress पार्टी को ज्वाइन कर लिया था और ये कह दिया था कि उन्होंने पार्टी का विलय किया है और उसके तहत वो Congress के विधायक बन गए थे, जिसको लेकर Mayawati ने Congress पार्टी की जो सरगना है Sonia Gandhi, उसके बेटे राहुल गांधी और priyanka vadra पर तगड़ा हमला बोला था, लेकिन उसके बाद ये बात आई गई हो गई थी। बाद में इसी बात को लेकर मदन दिलावर ने कोर्ट के अंदर याचिका लगा दी थी जो लंबित पड़ी हुई थी और CP Joshi ने बड़ी चालाकी से इस मामले को निपटाने की कोशिश की, लेकिन बाद में संशोधित याचिका लेकर मदन दिलावर गए और दूसरी तरफ बीएसपी की तरफ से भी सतीश मिश्रा जो सुप्रीम कोर्ट के वकील भी हैं, उन्होंने भी याचिका लगाई और उन्होंने कहा कि हम भी इसमें पार्टी बनना चाहते हैं, जिसके लिए कोर्ट ने उन्हें इजाज़त दे दी। और आज सतीश मिश्रा की तरफ से भी, बीएसपी की तरफ से भी ये कहा गया कि जो विलय का ये पूरा का पूरा प्रपंच हुआ है ये असंवैधानिक है, ये गलत है और अनैतिक तौर पर हुआ है, इसलिए इसको खारिज किया जाए। स्पीकर का जो आदेश है उसको खारिज किया जाए और जो विधायक हैं वो बसपा के ही विधायक थे, या तो वो बसपा में वापस जाएंगे या फिर उनकी सदस्यता खारिज की जाए। तो इस तरीके से अशोक Gehlot जो अब तक मानकर चल रहे थे कि 102 विधायक उनके पास हैं, Congress के वो 88 विधायक बताया करते थे, क्योंकि 6 विधायकों को उन्होंने उसमें शामिल किया हुआ था। अब इन 6 विधायकों का पार्टी से अलग होने का समय लगभग नज़दीक आता जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से स्पीकर को नोटिस जारी किया गया है, साथ ही इन छः विधायकों को ये कहा गया है कि कल साढ़े दस बजे तक उन्हें अपना जवाब भी दाखिल करना है। ये सभी विधायक जैसलमेर में हैं और जयपुर चूंकि ये फेयरमोंट होटल के अंदर थे इसलिए इनको नोटिस तामील नहीं हो पाया था, लेकिन कोर्ट इस पर जिस तरीके की सख्ती बरत रहा है उससे तो यही लगता है कि अशोक Gehlot को इस मामले में कोई राहत नहीं मिलने वाली है और ना ही कोई राहत इन छह विधायकों को मिलने वाली है, क्योंकि अगर कोर्ट को कुछ ढिलाई बरतनी ही होती तो शायद इनको नोटिस तामील होने और जवाब दाखिल देने करने के लिए लंबा समय दिया जा सकता था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, जो कि सीधे तौर पर अशोक Gehlot खेमे की बड़ी हार के तौर पर देखा जा सकता है, जो अभी केवल 90 के आसपास विधायकों को लेकर जैसलमेर के दो होटलों में, सूर्यगढ़ पैलेस और दूसरा जेपी मॉरियट में ठहरे हुए हैं। और वहां से आज खबर ये भी है कि वो पाकिस्तानी सीमा पर स्थित एक देवी के मंदिर में भी दर्शन कराने के लिए अपने विधायकों को लेकर गए हैं। हालांकि ये मंदिर पहले से बंद चल रहा था, लेकिन अशोक Gehlot ने सरकार में होने की वजह से, मुख्यमंत्री होने की वजह से उस मंदिर को विशेष रूप से खुलवाया और अपने विधायकों को लेकर वहां पर गए। उन्हें यह लगता है कि अब जादू नहीं चला है तो शायद माता के दरबार से कुछ आशीर्वाद मिल जाए और उनकी सरकार बच जाए। लेकिन एक और खबर आ रही है कि जिस तरीके से अशोक Gehlot ने अपने विधायकों के ऊपर राजद्रोह के मुकदमे कराए थे, खासकर भंवरलाल शर्मा के खिलाफ जिस तरीके से मुकदमा दर्ज किया गया था, भंवरलाल शर्मा उसको लेकर हाईकोर्ट पहुंच गए थे और उन्होंने हाईकोर्ट में यह याचिका लगाई थी कि उनके खिलाफ जिस तरीके से बदनीयती की वजह से अशोक Gehlot ने राजद्रोह का मुकदमा लगाया है ये गलत है, इसको खारिज किया जाए और या फिर इसकी जो जांच है वो एनआईए को सौंपी जाए। इस एनआईए को जांच सौंपे जाने के डर से अब अशोक Gehlot पीछे हटते हुए, घुटनों पर टिकते हुए नजर आ रहे हैं और उन्होंने फैसला किया है कि भंवरलाल शर्मा या दूसरे विधायकों के खिलाफ राजद्रोह का जो मुकदमा लगा था उसको वो वापस ले रहे हैं। लेकिन इससे भी बड़ी बात एक और आ रही है कि जो उन्होंने एक टेप कांड किया था जिसमें यह कहा गया था कि भंवरलाल शर्मा और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र शेखावत बातचीत करते हुए हॉर्स ट्रेडिंग की डील करते हुए नजर आ रहे हैं, अब उस मामले में भी अशोक Gehlot पीछे हट गए हैं और सीधे तौर पर उन्होंने कहा है कि उन्हें अब दोनों मंत्रियों विश्वेंद्र सिंह और भंवरलाल शर्मा के अलावा गजेंद्र शेखावत का भी वॉइस सैंपल नहीं चाहिए, क्योंकि इस मामले में भी केंद्र से मांग की गई थी भाजपा के द्वारा कि सीबीआई जांच होनी चाहिए और इन सभी के वॉइस सैंपल लेकर ये फॉरेंसिक जांच होनी चाहिए। अब इस मामले में खुद को फंसता हुआ और झूठा पड़ता हुआ देखकर अशोक Gehlot ने इस मामले से भी वॉइस सैंपल लेने के लिए मना कर दिया है, यानी कि सीधे तौर पर जो एक फैब्रिकेशन किया गया था, केस बनाने की कोशिश की गई थी, बदनाम करने की कोशिश की गई थी, उसमें खुद को ही गिरता हुआ देखकर अशोक Gehlot अब बैकफुट पर आते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल भंवरलाल शर्मा के मामले में जिस तरीके से उन्हें यह डर था कि अगर जांच एनआईए के पास चली गई तो उसमें अशोक Gehlot और उनके करीबी फंस जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से भंवरलाल शर्मा को लेकर उन्होंने बात उड़ाई थी, उन्हें बदनाम करने की कोशिश की थी, अब उसकी जो जांच पहले एसओजी कर रही थी, एसओजी से भी जो जांच है विधायकों की, जो बागी विधायक हैं उससे जुड़े हुए मामले की जो जांच एसओजी से लेकर अब एसीबी यानी एंटी करप्शन ब्यूरो को देने की भी आदेश जारी कर दिया अशोक Gehlot ने। इस सब का मतलब यही है कि अशोक Gehlot ने जो जाल बुना था अपने विरोधियों को फंसाने के लिए, उस जाल में मकड़ी की तरह वो खुद फंसने लगे और अब उससे बचने के लिए वो एक एक करके सभी मामलों में पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं, जिसका सीधा मतलब है कि कहीं ना कहीं अब उन्हें अपनी जो हार है विधानसभा के अंदर विश्वास मत के दौरान वो स्पष्ट नजर आ रही है और इसीलिए वो ढीले पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब तक जो बागी बागी विधायकों के खिलाफ उनके कड़े तेवर थे, उन तेवरों से भी वो नरम पड़ते हुए दिख रहे हैं। जिस तरीके से उन्होंने कहा था कि अगर ये बागी विधायक जो आला कमान है उससे माफ़ी मांग लेते हैं तो मैं भी उन्हें गले लगा लूँगा, और बाद में इसी तरीके की तमाम लीपापोती बादली बातें उन्होंने कही थी, क्योंकि अब तक वो जो दावा कर रहे थे कि उनके पास 102 विधायक हैं, उसकी पूरी की पूरी जो सच्चाई थी वो लोगों के सामने आ चुकी है और सबको पता चल चुका है कि जैसलमेर में उनके पास केवल 90 विधायक हैं, कुछ मंत्री बाहर हैं, लेकिन उसके अलावा जो विधायक हैं वो कहाँ हैं, इसको लेकर कोई भी Congress पार्टी की तरफ से या अशोक Gehlot की तरफ से जवाब देता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। वहीं दूसरी तरफ जोड़ तोड़ की तमाम कोशिशें बेकार हो चुकी हैं और अभी अब ये लगभग तय है कि जो 19 विधायक हैं Congress के Sachin Pilot के नेतृत्व में जो गुड़गांव में ठहरे हुए थे, वो किसी भी हालत में अब वो वापस आने के लिए पार्टी में राजी नहीं है। दूसरी तरफ बसपा के छह विधायकों को लेकर संकट बढ़ता जा रहा है और तीसरी तरफ जो निर्दलीय हैं वो भी पूरी तरीके से अशोक Gehlot की तानाशाही से परेशान हो चुके हैं। जिस तरीके से उन्हें बाड़ाबंदी के अंदर पिछले एक महीने से डाला हुआ है और जो अत्याचार उनके ऊपर हो रहे हैं, उन्हें फ़ोन करने की मनाही है, आपस में बात करने की मनाही है, अपने परिवार से बात नहीं कर सकते हैं, अपना सुख दुख नहीं बांट सकते हैं। ऐसी स्थिति से अब वो छटपटा रहे हैं और बौखला भी रहे हैं। अशोक Gehlot के खिलाफ अंदर ही अंदर एक बड़ा उबाल पैदा हो रहा है, जिसकी आशंका अशोक Gehlot को भी है और उन्हें अब समझ में नहीं आ रहा है वो किस तरीके से अपनी सरकार को बचाएं और किस तरीके से बागियों से निपटें। इस सारे मामले में जिस तरीके से विधानसभा के स्पीकर CP Joshi की भूमिका रही है, Congress पार्टी की भूमिका रही है और बाद में जिस तरीके से इन लोगों ने कोर्ट में जाकर अपनी भद पिटवाने का काम किया, उसकी वजह से Congress के दो बड़े वकीलों को भी हार का सामना करना पड़ा। अभिषेक मनु सिंघवी को हाई कोर्ट में हारना पड़ा और कपिल सिब्बल को सुप्रीम कोर्ट में मुंह की खानी पड़ी। तो इस पूरे मामले में जिस तरीके से Congress की फजीहत हुई है, तमाम किरकिरी हुई है, उसको लेकर जो गांधी नेहरू परिवार है वो भी कहीं ना कहीं अब अशोक Gehlot से पल्ला झाड़ने की कोशिश करता हुआ नजर आ रहा है। और अगर Congress की सरकार गिरती है तो निश्चित तौर पर अशोक Gehlot के खिलाफ कड़ी कार्रवाई गांधी नेहरू परिवार कर सकता है, क्योंकि राजस्थान की सरकार को अगर किसी व्यक्ति ने गिराने में सबसे बड़ी भूमिका निभाई है तो वो अशोक Gehlot ने ही है। और अशोक Gehlot का जो अड़ियल रवैया रहा, अखड़ रवैया रहा और जिस तरीके से वो अपने सहयोगियों से पेश आ रहे थे, उसके लिए Congress का जो आला कमान है वो अशोक Gehlot को ही दोषी मानकर चल रहा है। तो इस पूरी स्थिति में अब जो स्थिति बन रही है वो ये है कि आज की तारीख में Congress पार्टी के पास जो बहुमत का आंकड़ा है उतने विधायक नहीं है। हालांकि दावे तो अभी भी वही किए जा रहे हैं कि उनके पास बहुमत है, लेकिन जैसे जैसे 14 तारीख जब विशेष सत्र शुरू होगा और 17 तारीख जिस दिन विश्वास मत रखे जाने की घोषणा की है अशोक Gehlot ने, ये तारीखें नज़दीक आएंगी, वैसे वैसे स्थितियां और ज़्यादा शीशे की तरह साफ होती हुई नजर आएंगी। और हो सकता है कि 14 अगस्त को सत्र शुरू होने से पहले ही अशोक Gehlot मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दें और जो हार होनी है उनकी विधानसभा में, उससे किसी तरीके से अपने को बचा पाएं। जय हिंद, जय भारत।